दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो Plant Taxonomy के टर्मिनोलॉजी से जुड़ा हुआ फिफ्थ पार्ट है और आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और आने वाले दिनों में जो भी वीडियो अपलोड होंगे जो कि Plant Taxonomy के टर्मिनोलॉजी से जुड़े होंगे वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप पूरा देखा करिए और वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा। तो आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है Inflorescence। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे कि Inflorescence होता क्या है, Inflorescence के कितने टाइप होते हैं। तो आज का ये जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यदि हम बात करें Inflorescence की, the arrangement of flower on the floral axis of a plant is called inflorescence. तो पौधों के फ्लोरल एक्सिस पर यानी कि सूट सिस्टम पर फ्लावर का जो अरेंजमेंट होता है उसी को हम Inflorescence कहते हैं। The main axis और stalk of a solitary inflorescence is called peduncle. तो जिस तरह किसी भी लीफ में जो स्टाल्क होता है उसे हम बोलते हैं पेटियोल, उसी तरह अगर Inflorescence है, Inflorescence का जो स्टाल्क होता है उसे हम बोलते हैं पेडंकल। और आपको बता दें कि अगर हम एक फ्लावर के स्टाल्क को देखें यानी कि किसी फ्लावर के डंठल को देखें तो वहाँ पर हम पेडंकल यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ पर हम यूज़ करेंगे पेडिसिल। ठीक है, तो याद रखिएगा Inflorescence का जो स्टाल्क होगा उसे पेडंकल कहेंगे और यदि एक सिंगल फ्लावर का स्टाल्क होगा उसे हम पेडिसिल कहेंगे। तो यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं यहाँ पर दो Inflorescence है, तो इन दोनों Inflorescence के जो स्टाल्क हैं इसे हम पेडंकल कहेंगे। तो यहाँ पर आपको सिंगल Inflorescence दिखाया गया है, तो सिंगल Inflorescence के स्टाल्क को पेडंकल कह रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ढेर सारे Inflorescence है, तो ढेर सारे Inflorescence के स्टाल को भी पेडंकल कहते हैं। लेकिन अगर हम एक फ्लावर के डंठल को देखें तो उसे हम पेडिसिल कहते हैं। ए लॉन्ग सिंपल और branch peduncle is called a rachis, यानी कि अगर पेडंकल लंबा हो, सिंपल हो या फिर ब्रांच हो, ऐसे पेडंकल को हम रैकिस भी कह सकते हैं। वहीं हम बात करें ग्रासेस की, तो ग्रासेस में जो सेंट्रल एक्सिस होती है या फिर ऐसे भी कह सकते हैं ग्रासेस के जो स्पाइकलेट Inflorescence होते हैं उसके सेंट्रल एक्सिस को हम रैकिला कहते हैं। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि ये जो पार्ट है स्पाइकलेट का, इसे रैकिला कहते हैं। तो ऐसे फ्लावर जिसमें कि पेडिसिल या फिर कह सकते हैं स्टाल्क प्रेजेंट होता है उसे हम पेडिसिलेट फ्लावर कहते हैं। और यदि फ्लावर में पेडिसिल या फिर स्टाल्क प्रेजेंट नहीं होता, ऐसे फ्लावर को हम सेसाइल फ्लावर कहते हैं। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये फर्स्ट जो फ्लावर है इसमें पेडिसिल प्रेजेंट नहीं है, तो ये सेसाइल फ्लावर है। जबकि सेकंड डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इस फ्लावर में स्टाल्क प्रेजेंट है। ठीक है, तो इस तरह के फ्लावर को हम बोलेंगे पेडिसिलेट फ्लावर।
The stage O R और platform on which floral part situated is called thalamus. यानी कि फ्लावर के जो पार्ट होते हैं जैसे कि कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम और गाइनीसियम, तो फ्लावर की ये जो फोर पार्ट हैं ये जिस प्लेटफॉर्म पर या जिस स्टेज पर पाए जाते हैं उसे स्टेज या प्लेटफॉर्म को हम थैलेमस कहते हैं। और जब थैलेमस कोनिकल टाइप का होता है तो उसे हम टोरस कहते हैं। तो जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, फ्लावर का ये जो डंठल है इसे हम पेडिसिल कहते हैं, और जो अपर पार्ट है जिसे हम प्लेटफॉर्म कहते हैं, जहाँ पर फ्लोरल पार्ट पाए जाते हैं, उसे हम थैलेमस कहते हैं। तो इस थैलेमस पर सेपल, पेटल, स्टेमेन और कार्पेल ये चारों पार्ट पाए जाते हैं। आइए चलते हैं हम इन्फ्लोरेसेंस से जुड़े हुए अगले टॉपिक की ओर, Types ऑफ Inflorescence यानी कि इन्फ्लोरेसेंस के प्रकार। तो इन्हें हम थ्री पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है Racemose, दूसरा है Cymose और तीसरा है मिक्स्ड टाइप। इसके अलावा कुछ स्पेशल टाइप के भी इन्फ्लोरेसेंस पाए जाते हैं जिन्हें हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं Racemose टाइप के इन्फ्लोरेसेंस की। In this type of inflorescence, the main axis does not end in a flower, but it grow continuously and develop flower on its lateral side in acropetal succession. तो इस प्रकार के इन्फ्लोरेसेंस में जो मेन एक्सिस होता है वह कंटिन्यूअस बढ़ता जाता है, उसके एंड पर फ्लावर नहीं पाया जाता। इसमें जो मेन एक्सिस होता है उस पर फ्लावर लेटरल साइड पर पाया जाता है और ये जो सक्सेशन होता है इसमें एक्रोपिटल सक्सेशन पाया जाता है, यानी कि मेन एक्सिस के नीचे की तरफ ओल्ड फ्लावर पाए जाते हैं, ठीक है, और जो न्यू फ्लावर होते हैं वो इस मेन एक्सिस के अपर साइड पर पाए जाते हैं। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, आपको Racemose टाइप के इन्फ्लोरेसेंस दिखाई देंगे। तो उसमें जो ओल्ड फ्लावर है वो नीचे की ओर है और जो यंग फ्लावर है ऊपर की ओर है, और जो मेन एक्सिस है इन्फ्लोरेसेंस का वह कंटिन्यूअस ग्रो करता रहता है और उसमें लेटरल साइड से आपको फ्लावर निकलते हुए दिखाई देंगे। अब ये Racemose टाइप के इन्फ्लोरेसेंस डिपेंड करते हैं कि इनमें जो मेन एक्सिस है वो कैसा है। अगर मेन एक्सिस इलोंगेटेड है, यानी कि इन्फ्लोरेसेंस का जो मेन एक्सिस है अगर वो लंबा है तो उसमें भी कई टाइप होंगे, या फिर जो मेन एक्सिस है वो शॉर्टर है, छोटा है, उसमें भी अलग-अलग टाइप होंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मेन एक्सिस अगर इलोंगेटेड है तो उसमें कितने टाइप होंगे। तो सबसे पहले है रेसिम। तो इस प्रकार के इन्फ्लोरेसेंस में जो मेन एक्सिस होता है वो बहुत लंबा होता है और जो फ्लावर होते हैं वो लेटरल साइड पर देखने को मिलते हैं। फ्लावर में स्टाल्क होते हैं और ये साथ ही साथ एक्रोपिटल मैनर में अरेंज होते हैं। तो जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर Racemose टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है। मेन एक्सिस बहुत लंबा है और उसके साइड से आपको लेटरल फ्लावर देखने को मिल रहे होंगे।
और ये जो फ्लावर है इनमें स्टाल्क है और जो सबसे पुराने या फिर ओल्ड फ्लावर हैं वो नीचे की ओर हैं और जो यंग फ्लावर हैं वो ऊपर की ओर हैं। चलते हैं Racemose Inflorescence के अगले टाइप की ओर जो कि है Spike. तो इनमें क्या होता है, इनमें भी मेन एक्सिस जो होता है वो बहुत लंबा होता है और इसमें लेटरल साइड से फ्लावर निकलते हैं, लेकिन इन फ्लावर में स्टाल्क नहीं होते, यानी कि ये जो फ्लावर होते हैं ये सेसाइल होते हैं और साथ ही साथ इनमें एक्रोपिटल सक्सेशन देखने को मिलता है। अगला Racemose टाइप का Inflorescence है Catkin. तो ये Spike टाइप के Inflorescence का मॉडिफाइड रूप है। इनमें जो मेन एक्सिस होता है वो लंबा होता है, ड्रॉपिंग होता है, यानी कि लटका हुआ पेंडेंट टाइप का होता है और इसमें आपको यूनिसेक्सुअल फ्लावर देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। इसका एग्जाम्पल है मलबेरी यानी कि मॉर्स अल्बा। Racemose टाइप का अगला जो Inflorescence है वो है Spadix, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में इस पे शार्ट नोट आते हैं लिखने के लिए। तो Spadix भी एक तरह से Spike Inflorescence का मॉडिफाइड रूप है, परंतु इसमें जो मेन एक्सिस होता है वो फ्लैशी होता है, यानी कि गद्देदार होता है और इसके साथ ही साथ ये कलरफुल ब्राइट ब्रैकेट के थ्रू कवर्ड होता है, जिसे हम स्पैथ कहते हैं। और इस टाइप का जो Inflorescence है आपको मोनोकॉटिलिडन प्लांट में देखने को मिलता है। तो जैसा कि आप भुट्टे यानी कि मेज में देखे होंगे कि उसमें चारों तरफ स्पैथ की कवरिंग होती है और अंदर जो Spike Inflorescence के क्लस्टर पाए जाते हैं। चलते हैं Racemose Inflorescence के अगले टाइप की ओर, जिसमें कि मेन एक्सिस जो होता है वो छोटा होता है। तो इसमें पहला टाइप है Corymb. तो इसमें क्या होता है, जो मेन एक्सिस होता है वो बहुत ही छोटा होता है और इस प्रकार के Inflorescence में जो लोअर फ्लावर होते हैं उनके स्टाल्क या फिर कह सकते हैं कि पेडिसिल्स लंबे होते हैं, जबकि अपर साइड में पाए जाने वाले जो फ्लावर होते हैं उनके जो स्टाल्क होते हैं वो छोटे होते हैं। तो इस वजह से देखा जाए तो सभी फ्लावर एक ही लेवल में आपको दिखाई देंगे, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। इसमें जो मेन एक्सिस है वो छोटा है, ठीक है। अब इसके लेटरल जो फ्लावर है, लेटरल फ्लावर देखेंगे साइड से जो फ्लावर निकले तो जो लोअर वाला फ्लावर है उसका जो स्टाल्क है बहुत लंबा है और जो अपर साइड के फ्लावर है उनके स्टाल्क जो है वो छोटे हैं। इस वजह से आप देखेंगे कि सभी फ्लावर आपको एक ही लेवल पर दिखाई देंगे। अगला जो टाइप है वो है Umbel. तो इस प्रकार के Inflorescence में जो प्राइमरी एक्सिस होता है वो छोटा होता है और इस प्रकार के Inflorescence में जो फ्लावर होता है, फ्लावर का जो स्टाल्क होता है वह एक ही पॉइंट से निकलता है और सभी फ्लावर के जो स्टाल्क होते हैं वो इक्वल लेंथ के होते हैं। इस कारण ये आपको एक ही लेवल पर देखने को मिलते हैं। Umbel टाइप के Inflorescence में ब्रैकेट पाए जाते हैं जिसे हम इन्वॉल्यूकर कहते हैं। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि इसमें आपको जो सभी फ्लावर है वो अम्ब्रेला के समान दिखाई देते हैं, इसलिए इसका नाम भी है Umbel. तो यहाँ पर देखेंगे कि जो सभी फ्लावर है एक ही पॉइंट से निकल रहे हैं, ठीक है, और इनके जो स्टाल्क है ऊपर जाकर लगभग एक ही लेवल में हो जाते हैं। और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि इनमें ब्रैकेट पाए जा रहे हैं जिसे हम इन्वॉल्यूकर कहते हैं। चलते हैं Racemose Inflorescence के थर्ड टाइप की ओर, जिसमें कि जो मेन एक्सिस होता है वो फ्लैट होता है यानी कि चपटा होता है। तो इसमें जो फर्स्ट टाइप है वो है Capitulum टाइप का या फिर हेड टाइप का Inflorescence। तो इस तरह के Inflorescence में जो मेन एक्सिस होता है या फिर रिसेप्टिकल होता है वो सप्रेस्ड टाइप का होता है। तो ये जो रिसेप्टिकल होते हैं या फिर थैलमस होते हैं ये फ्लैट हो जाते हैं और इनमें जो फ्लावर दिखाई देते हैं वो सेसाइल होते हैं यानी कि उनमें स्टाल्क नहीं होता। तो Capitulum के केस में जो सेसाइल फ्लावर होते हैं उन्हें हम फ्लोरेट्स भी कहते हैं। The florets are arrange in a centripetal manner on the receptacle, that is the outer flower are older and open earlier than the inner ones. तो इनमें जो फ्लोरेट्स होते हैं यानी कि जो फ्लावर होते हैं वो सेंट्रीपिटल मैनर में अरेंज होते हैं। तो सेंट्रीपिटल मैनर का अरेंजमेंट का मतलब है कि इसमें जो यंग फ्लावर होते हैं वो सेंटर में होते हैं, जबकि आउटर साइड में जो ओल्डर फ्लावर होते हैं वो पाए जाते हैं। तो आपको बता दें कि Capitulum टाइप में आपको दो तरह के फ्लावर देखने को मिलते हैं। नंबर एक है रे फ्लोरेट्स और दूसरा है डिस्क फ्लोरेट। जो रे फ्लोरेट्स होते हैं वो स्ट्रेप शेप के होते हैं और ये आपको Capitulum पर यानी कि फ्लावर पर पेरीफेरी यानी कि किनारों पर देखने को मिलते हैं, जबकि जो डिस्क फ्लोरेट होते हैं ये सेंटर में देखने को मिलते हैं और इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो ट्यूबुलर होता है। तो जैसा कि आप डायग्राम में Capitulum टाइप का Inflorescence देख सकते हैं, इसमें दो तरह के फ्लोरेट होते हैं, एक है रे फ्लोरेट और दूसरा है डिस्क फ्लोरेट। तो जो रे फ्लोरेट होते हैं वो मार्जिन पर यानी कि पेरीफेरी पर पाए जाते हैं, किनारों पर पाए जाते हैं और इनका स्ट्रक्चर जो होता है स्ट्रेप टाइप का होता है। जबकि जो डिस्क फ्लोरेट होते हैं वो Capitulum Inflorescence के सेंटर में पाए जाते हैं और ये आपको ट्यूबुलर शेप दिखाई देते हैं। आप ट्यूबुलर शेप और रे फ्लोरेट को नीचे डायग्राम में अपने लेफ्ट साइड देख सकते हैं। तो इस तरह से हमने Inflorescence के Racemose टाइप को डिस्कस किया। आने वाले अगले पार्ट में हम Inflorescence के बचे हुए जो टू टाइप है उनको डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।